Hey guys, so finally the D-Day is here. अभी आप लोगों को निकलना है थोड़ी देर में अपने CA foundation के मैथ्स एग्जाम के लिए। तो मैं आप लोगों का ज्यादा टाइम ना लेते हुए आप लोगों को बहुत जल्दी से बताऊंगा कि कैसे आप लोग ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो सिर्फ 2 घंटे में, ठीक है। And that's where the entire difference lies. कई सारे देखो, क्वेश्चन पेपर सब लोगों के लिए सेम रहता है, राइट। जो क्वेश्चन पेपर आपके लिए वही आपके बगल वाले के लिए, वही उसके बगल वाले के लिए, वो सब के लिए, वो पूरे इंडिया के लिए सेम क्वेश्चन पेपर है। पर फिर भी ऐसा क्यों होता है कि कई सारे लोग 80 प्लस लाते हैं और कई सारे लोग 40 लाने में भी स्ट्रगल करते हैं, राइट। सो उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे और वो सारी की सारी चीजें, देखो प्रिपरेशन तो मैटर करती करती है, डेफिनेटली प्रिपरेशन बहुत मैटर करती है, लेकिन ठीक एवरेज प्रिपरेशन वाला स्टूडेंट भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकता है अगर वो एग्जाम हॉल में अपने पेपर को प्रॉपरली मैनेज करे, अपने टाइम को प्रॉपरली मैनेज करे, ठीक है। तो आओ देखते हैं कि कैसे आप 2 घंटे के अंदर अंदर मैक्सिमम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहली जो चीज है वो टाइम को लेकर है, ठीक है। यहां पर अब प्लीज इस चीज को बहुत ध्यान से सुनना। You have to start with the first question, ठीक है। You have to start with the first question. आपको वही क्वेश्चंस करने हैं, उसी सीक्वेंस में क्वेश्चंस करने हैं जो आपको बहुत अच्छे से आते हो। अरे सर ऐसे कैसे होता है, मतलब हम लोगों को क्या पहले हम लोग 100 क्वेश्चन पढ़ के देखें कि कौन कौन से हमें अच्छे से आते हैं, उसके बाद हम उनको मार्क करें? No, no, but make sure that you solve only those questions that जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं। आप जब क्वेश्चन पेपर पढ़ना स्टार्ट करोगे तो आपको पता चल जाएगा ना। सपोज आपने क्वेश्चन नंबर 1 पढ़ा, आपको समझ में आ गया कि यार ये तो आ नहीं रहा, ठीक है। फिर आप क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ोगे, आपको समझ में आ जाएगा यार ये तो आ नहीं रहा। फिर आपको क्वेश्चन नंबर 3 पढ़ोगे, आपको तब लगेगा कि हाँ यार क्वेश्चन नंबर 3 तो आता है, मैं उसको कर लेता हूं। तो ये जो क्वेश्चन नंबर्स 1 और 2 है ना, इनको आप लास्ट के लिए छोड़ो, इसको बाद में आकर आप देख लेना, इसको आप लोग बाद में आकर देख लेना, ठीक है। सीरियसली बता रहा हूं, you start with the first question and keep on skipping till you reach a question that you feel that you know the best. अब यहां पर होगा क्या, बहुत ही प्रैक्टिकल चीज है, और वो चीज ये है कि जब आप क्वेश्चंस पढ़ोगे ना, आपने सपोज पहला स्किप किया, दूसरा स्किप किया, तीसरा स्किप किया, चौथा स्किप किया, पांचवा जब आप स्किप करने चलोगे तो आपके दिल की धड़कन तेज होने लग जाएगी। आपको लगेगा यार शिट, मेरे को तो कुछ भी नहीं आता, ठीक है, मेरे को तो कुछ भी नहीं आता। ट्रस्ट मी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप लोगों को सब आता है, ठीक है। क्या होता है ये ना साइकोलॉजिकल होता है। जब आप क्वेश्चन पेपर पढ़ना स्टार्ट करते हो ना, तो वो डर का माहौल इतना ज्यादा क्रिएटेड होता है आपके दिमाग में, आसपास के स्टूडेंट्स इतना ज्यादा डर का माहौल क्रिएट कर देते हैं कि you start feeling as if you don't know anything, ठीक है। और इंस्टीट्यूट भी कई बार जानबूझकर जो डिफिकल्ट टाइप के क्वेश्चंस होते हैं वो स्टार्टिंग में और एंड में डालता है, ठीक है। मैं एंड में क्यों बोल रहा हूं, इसलिए बोल रहा हूं जिससे कई सारे स्टूडेंट्स फिर ये कहते हैं अरे सर फिर तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 100 से देखना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, हम लोग क्वेश्चन नंबर 100 से देखना स्टार्ट कर देते हैं, वहां से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करने लग जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, आप लोग कहीं से भी स्टार्ट करो, आप बीच से स्टार्ट कर दो, आप शुरुआत से स्टार्ट कर दो, आप एंड से स्टार्ट कर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। It's more of a psychology game than the structure of the question paper.
ठीक है, तो इंस्टीट्यूट बीच बीच में टफ क्वेश्चंस डालता रहता है, लेकिन जब आप कोई क्वेश्चन पेपर पढ़ना स्टार्ट करते हो ना, तो इनिशियली आपको इतना ज्यादा वो डर लगा रहता है कि आपको लगता है कि आपको कुछ नहीं आता, लेकिन ऐसा होता नहीं है। ठीक है, तो मैं हमेशा एक चीज बताता हूं इसमें कि मैंने एक एमसीक्यूज का एग्जाम दिया था अभी जनवरी 2022 में मैंने दिया था, सर्टिफाइड रिसर्च एनालिस्ट बनने का मैंने एग्जाम दिया था। वहां पर मेरे साथ एग्जैक्टली सेम चीज हुई थी, 100 क्वेश्चंस थे, सारे के सारे एमसीक्यूज थे। ठीक है, and I kept on skipping the questions, मैं क्वेश्चंस को छोड़ता गया, छोड़ता गया, छोड़ता गया, और मेरी ना हार्ट बीट एकदम तेज होने लगी कि शिट यार मेरे को तो कुछ भी नहीं आता है। आपको पता है when I solved the entire paper मेरे को क्या रियलाइज हुआ कि I had left only 20 questions. 100 marks के क्वेश्चन पेपर, 100 क्वेश्चंस में से मैं स्किप करे जा रहा हूं, स्किप करे जा रहा हूं, करे जा रहा हूं। जब आप स्किप कर रहे होगे तब आपको एकदम से फील होगा कि यार आपने तो बहुत ज्यादा स्किप कर दिया, बट ट्रस्ट मी उतना स्किप आप करते नहीं हो जितना आपको लगता है कि आप स्किप कर रहे हो। ठीक है, तो 15, 20, मैक्सिमम 25 क्वेश्चंस भी अगर आपने स्किप कर दिए तो क्या फर्क पड़ता है। 75 क्वेश्चंस में तो आप लोगों ने एकदम कायदे से सॉल्व किया है ना। 75 क्वेश्चंस अगर आपने कायदे से सॉल्व किया तो 75 मार्क्स आपके आ गए, और अगर आपके 75 मार्क्स आ गए तो उसके बाद आप मैथ्स के एग्जाम में पास तो हो ही गए ना। प्रॉब्लम सारी की सारी यहीं पर आती है कि जब आप लोग क्वेश्चन नंबर 1 पढ़ते हो और उसमें आप पूरा का पूरा टाइम गंवा देते हो, आप सॉल्व करते रहते हो, करते रहते हो, करते रहते हो, ईगो आ जाती है कि अरे यार लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है, इतना सिंपल सा क्वेश्चन है, मैं कैसे नहीं कर पा रहा हूं, अरे टाइम वैल्यू ऑफ मनी तो बहुत ही अच्छे से किया था, निशु भैया ने बहुत अच्छे से करा था, टाइम वैल्यू ऑफ मनी मेरे से क्यों नहीं हो पा रहा है। ये ईगो एग्जाम में नहीं लानी है। आईसीएआई जानबूझकर कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चंस डालता है जो थोड़े डिफिकल्ट होते हैं, जो आपके लेवल से ऊपर के होते हैं, जिनको कॉम्प्रिहेंड करने में आप लोगों को दिक्कत आ सकती है या टाइम लग सकता है, right. Maximum questions 80 to 90% of the questions एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, लेकिन वो 80 to 90% questions के ऊपर दिमाग ना लगाकर हमारा दिमाग इनएडवर्टेंटली उन क्वेश्चंस के ऊपर चला जाता है जो हमसे नहीं हो पा रहे होते हैं, और हम ना चाहते हुए भी उन क्वेश्चंस पर बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं। ठीक है, तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। This is the main difference between a person who scores 80 plus and a person who struggles to score even 40 marks, right? कि कुछ कुछ क्वेश्चंस डेफिनेटली एम्बिगुअस होंगे, कुछ क्वेश्चंस में डेफिनेटली गलतियां होंगी, ठीक है, लेकिन क्या होगा, वो गलतियां सबके लिए है ना यार। तो जो स्मार्ट स्टूडेंट होगा वो उन क्वेश्चंस को स्किप कर देगा, आगे बढ़ जाएगा, और जो क्वेश्चंस उसको आते होंगे, जो क्वेश्चंस सही होंगे, वो उन क्वेश्चंस को सॉल्व करके आएगा। आप देखोगे एक घंटे के अंदर अंदर you will be able to solve 80 questions. I am not joking, this has been the feedback of a lot of students who have been following this strategy. ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स बताते हैं मेरे को, आज शाम को कई सारे स्टूडेंट्स बताएंगे फोन करके या टेक्स्ट करके या इंस्टाग्राम पे मैसेज करके कि सर एक घंटे के अंदर अंदर मेरा 80 मार्क्स से ज्यादा का क्वेश्चन पेपर हो गया था। क्यों? क्योंकि 20 क्वेश्चंस जो नहीं आ पा रहे थे उनको छोड़ते गए, छोड़ते गए, और जो क्वेश्चंस आ रहे थे उनको करते गए, करते गए। अब आप सोचो 80 मार्क्स अगर आपने कर लिए, ठीक है, 80 मार्क्स आपके पक्के हो गए। चलो वहां पर भी मैं एक मार्जिन ऑफ एरर मान लेता हूं 10% का मैं मार्जिन ऑफ एरर मानता हूं। 80 में से सपोज आपके 8 क्वेश्चंस गलत हो गए, 80 में से सपोज आपके 8 क्वेश्चंस गलत हो गए, 72 करेक्ट है, ठीक है, 72 मार्क्स आपको मिल गए। 8 क्वेश्चंस अगर आपके गलत हैं तो टोटल नेगेटिव मार्किंग कितनी, 2 नंबर की होगी। तो 72 क्वेश्चंस आपके करेक्ट हैं, 72 माइनस 2 आपके 70 मार्क्स तो अभी भी आ रहे हैं, आपके 70 मार्क्स तो अभी भी आ रहे हैं। पास होना कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। और उसके बाद आपके पास पूरा का पूरा 1 घंटा बचा हुआ है, दिमाग लगा लो ना उन 20 क्वेश्चंस में, लेकिन उन 20 क्वेश्चंस में दिमाग लगाओ second half of the duration of the paper में, फर्स्ट हाफ में नहीं। तो this is the very effective strategy, trust me guys. आप लोग एग्जाम में ये बिल्कुल भी मत करना कि क्वेश्चन को सीक्वेंशियली करने के चक्कर में, आपको पढ़ना ऑफ कोर्स सीक्वेंशियली है, क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 इस तरह से ही आप पढ़ोगे, इसी सीक्वेंस में आप पढ़ोगे, लेकिन सॉल्व आप वही वही क्वेश्चन करोगे जो आपको बहुत अच्छे से आता होगा। करके देखना इसको, मजा आ जाएगा, आपको बिलीव भी नहीं होगा, आपको रियलाइज भी नहीं होगा कितने ज्यादा क्वेश्चंस आप सिर्फ 1 घंटे के अंदर अंदर कर चुके होंगे। नहीं तो बाद में क्या होता है, स्टूडेंट्स 40-50 क्वेश्चंस करते हैं, बहुत स्ट्रगल कर पाते हैं, और उसके बाद फिर घर आके रियलाइज होता है यार इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आए थे और वो मिस हो गए, टाइम नहीं मैनेज हो पाया। गेस वर्क आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। रिमेंबर, नेगेटिव मार्किंग है, हर गलत जवाब आपके 0.25 मार्क्स लेकर जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने 2 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए, समझना बात को, पहले क्वेश्चन करेक्ट हुआ, दूसरा क्वेश्चन गलत हो गया, तो पहले क्वेश्चन का आपको 1 नंबर मिला, दूसरे क्वेश्चन गलत होने के चक्कर में आपके 0.25 चले गए, तो जो 1 नंबर आपको पहले से मिला हुआ था उसमें से ही तो जाएगा 0.25, और कहां से जाएगा 0.25। तो अब आपका टोटल स्कोर कितना हो गया, 0.75 आपका टोटल स्कोर हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर आप तीसरे क्वेश्चन पर आए, फिर चौथे क्वेश्चन पर आए एंड सो ऑन। तो आपको गेस वर्क बिल्कुल भी नहीं करना है, नेगेटिव मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग से डर के रहना है, बहुत डर के रहना है, और बिल्कुल भी हम लोगों को गेस वर्क नहीं करना है। फाइनली बस इतना मैं कहना चाहता हूं, ओएमआर शीट पर इंस्ट्रक्शंस बहुत ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है। नहीं तो क्या होगा कि सर पेंसिल से मार्क करना था मैंने तो पेन से मार्क कर दिया, सर पेन से मार्क करना था मैंने तो पेंसिल से मार्क कर दिया। आप 2 शार्पेंड पेंसिल्स लेकर जाओगे, black pen, blue pen, scale सब लेकर जाओगे, ठीक है। अपने कैलकुलेटर अच्छे से रख लेना, कैलकुलेटर बहुत जरूरी होने वाला है आज, राइट। ओएमआर शीट पर इंस्ट्रक्शंस दिए हुए रहते हैं, उन इंस्ट्रक्शंस को बहुत ध्यान से पढ़ना। अगर ओएमआर शीट पे इंस्ट्रक्शंस में कहा है कि पेंसिल से गोला फिल करना है तो पेंसिल से फिल करना है, अगर उसने कहा पेन से फिल करना है पेन से फिल करना है। जो इंस्ट्रक्शंस ओएमआर शीट पर रहेंगे वो आपको बहुत ध्यान से फॉलो करने हैं, ठीक है। उसके बाद नहीं तो मैं किसी हालत में ही नहीं रहता ना यार ये बताने की, अब मैं क्या बताऊं। शाम को अगर आप पेपर देने के बाद आकर मेरे को टेक्स्ट कर रहे हो कि सर मैंने तो पेंसिल से भर दिया लेकिन इंस्ट्रक्शंस तो पेन से भरने का लिखा था, मेरी कॉपी चेक होगी या नहीं, मैं कैसे बता सकता हूँ उसको, ठीक है। तो be very careful, spend some time in reading the instructions of the OMR sheet, it won't take much of your time, ठीक है, ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, तो उसको आप अच्छे से पढ़ो एंड अच्छे से पेपर आप लोग देकर आओ।
ठीक है, अपनी प्रिपरेशन पर पूरा भरोसा रखो। आपने पिछले 6 महीने से बहुत ज्यादा मेहनत की है, ठीक है, और दिसंबर 23 के लिए तो हम लोग बैचेस पता नहीं कब से चला रहे हैं, ठीक है, अप्रैल में चला था, फिर मई में चला था, उसके बाद फिर मिशन सक्सेस भी हुआ, पता नहीं कितनी कितनी प्रिपरेशन हम लोग कर चुके हैं, रेगुलर मैराथन्स आपके हुए हैं, ठीक है, and you prepared very well. बस इतना ध्यान रखना, उन्हीं क्वेश्चंस को आपको पहले सॉल्व करना है जो आपको क्वेश्चन पढ़ते हुए रियलाइज हो जाए कि हाँ ये वाला क्वेश्चन मेरे को आता है, ठीक है। Thank you so much, wish you all the very best. And शाम को मुझे इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट करना, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करना शाम को वापस आकर कि आपका पेपर कैसा गया। Wish you all the best.